हम सभी बाबा के प्यार में मगन होने वाली महानात्माएं एक के प्यार में मगन होना ही संपूर्ण ज्यान है यह भगवानों वाच्छ है लोग मनुस मनुस्यों से प्यार करते हैं और उस प्यार में बहुत दुख भी पा रहे हैं अब समय मिला है अब सर मिला है एक भगवान को प्यार करने का और याद रहे जो संगम यूग पर एक बाप के प्यार में मगन हो जाते हैं जनम जनम उन्हें संबंधों में प्यार मिलता है जो संगम यूग पर सभी को प्यार देते हैं उन्हें किसी भी जनम में किसी के प्यार की आवश्रक्ता नहीं रहती वो सदा ही दाता बन कर रहते हैं आओ हम सभी स्वयम से बाते करें जिस वाबा ने हमें जीवन दान दिया है जिसने हमें नया जीवन दिया जीने की कला सिखाई, हमारी राहों को आसान किया, उसे भूल भला और हम किसे याद करते हैं। चिंतन करें अपने से, और भूल जाएं सारे संसार को, उसके प्यार में, उसकी याद में, जिसने हमारे लिए नया संसार दिया है। जो हमारे लिए स्वर्क की सोगात लेख़ाया है, जो हमें खोया हुआ राज वापिस दिलाता है, जो हमें सम्पुर्म पवित्र बना देता है, और पवित्र बनाकर दंधाने से भर्पूर कर देता है जनम जनम के लिए। उसे छोड भला हम किसे याद करते हैं इस अंतार में कोई व्यक्ति किसी को 20-50 लाक रुपे दे दे वो व्यक्ति जीवन भर उसका सुक्र गुजार रहता है उसका ऐसान उसके दिल में समाया रहता है और बाबा न केवल 21 जनमों के लिए लेकिन तीन युगों के लिए हमें भरबूर करके जाता है ताकि हमें कहीं भी भाग्य को कोसना न पड़े तो बाबा के प्यार को महसूस करें वो हमें कितना प्यार करता है केवल हमें उसे प्यार नहीं करते वो तो हमारे जनम जनम के प्यार से भी कहीं ज़ाद प्यार हमें देता है क्योंकि वो तो है ही प्यार का सागर जितना जितना हम देवान से न्यारे होते जाएंगे ऐसा दीरी होते जाएंगे उतना उतना बावा की ओर एट्रेक्शन बढ़ता ही जाएगा यही नियम है जो देवान में हैं उन्हें देधारी प्यारे लगेंगे और जो देखे से नियारे हैं उन्हें निराकार प्यारा लगेगा उसका निराकार स्वरूप उसकी केरने आनंद देने वादी होंगी सुक्समलोक में बापदाता से मिलन पती न्यारा और प्यारा हो जाएगा तो हम अपने चित को सरवात्माओं के लिए भी प्यार और सुभावनाओं से भर दें क्योंकि योगी वही बन सकते हैं जिनका चित सभी के लिए प्यार से भरपूर हो सुब भाव नाओं से भरपूर हो जिनोंने घरणा भाव, बदले का भाव या इर्षा द्वेश का भाव अपने अंदर समाया है वे योगी नहीं बन पाएंगे क्योंकि भगवान उन्हीं प्यार नहीं करता ये सत है कि योगी बनने के लिए भी बावा की बहुत जादा ब्लेसिंग्स चाहिए हम जानते हैं स्रेश्ट पुर्सार्थ भी बिना उसकी ब्लेसिंग्स के बिना उसकी सक्तियों के बिना उसके आसिरवाद के हाथ के नहीं होता है इसलिए हम उसकी संपूर्ण रचना को प्यार करें उसके कर्टव्यों में सच्चे दिल से लगे रहें उसके कारियों को संबन करें उसके प्यार की वर्षात हम पर होने लगेगी लेकिन जो मनुस उसके कारियों में भी घंडलते हैं, उन पर तो उनकी द्रस्ती भी नहीं आती, वो भगवान की द्रस्ती से दूर चले जाते हैं, और जब उन पर भी घंडाएंगे, वो बाबा को पुकारेंगे, बाबा की नजर उनकी तरफ नहीं आएगी, तो आईए हम यो सर्व सक्तिवान की सक्तियों की केरणों का फाउंटेन मेरे उपर उतर रहा है, ओम स्यंती